जिंदगी की राह में कहीं खो गया है इंसान, मंजिल मिल जाएगी जरा खुद को तो पहचान। हौसलों को कर बुलंद, पूरे होंगे अरमान। ऊंचे हों विचार, मुश्किलों में हो मुस्कान। राजयोग के राज को जान, जिंदगी बने आसान, जिंदगी बने आसान, जिंदगी बने आसान।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे प्रोग्राम जिंदगी बने आसान में। दोस्तों, ऐसा कहा जाता है कि जब जागो तब सवेरा। अगर आपको ज़िंदगी में खुश रहना है, अगर आपको ज़िंदगी की हर चीज़ को खुशी से महसूस करना है, तो सबसे ज़रूरी है आपका स्वास्थ्य। स्वास्थ्य सिर्फ शरीर का नहीं होता है, मन का भी होता है। हम एक सीरीज़ कर रहे हैं माइंड बॉडी मेडिसिन के ऊपर, जिसमें हम किस तरीके से हमारी पूरी ज़िंदगी को स्वस्थता के आसपास इर्द गिर्द रखा जाए उसके बारे में सीख रहे हैं। इसके बारे में जानने के लिए आज हमारे साथ है डॉक्टर गिरीश पटेल भाई जी। आइए उनसे बातें करते हैं। Om Shanti brother, welcome to our show.
Thank you. Om Shanti.
भाई जी, आपने पिछले एपिसोड में बात की थी कि किस तरह से अलग-अलग टेक्निक्स होते हैं माइंड बॉडी मेडिसिन के, जिसके थ्रू हम अंडरस्टैंड कर पाए कि कहाँ हम गलत हो रहे हैं और कहाँ पर हमें थोड़ी सी चेंजेस करने की ज़रूरत है, जिससे हम जो चाहते हैं वो हम अचीव कर पाए। अब मैं जानना चाहती हूँ डॉक्टर साहब, और कोई ऐसी टेक्निक्स है जो बहुत इंटरेस्टिंग टेक्निक्स आप इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, उनमें से कोई और न्यू टेक्निक्स है जो आप हमारे से इंट्रोड्यूस करना चाहते हैं?
Very good. जी जी, जब हम टेक्निक की बात करते हैं तो वो फाउंडेशन ये है माइंड बॉडी मेडिसिन का कि भाई कहाँ पर वो कॉज है।
जी। जी।
वो कॉज कहीं ना कहीं हमारे थॉट्स है, कॉज कहीं ना कहीं हमारे इमोशंस है, हमारी फीलिंग्स है, हमारे पास्ट एक्सपीरियंसेस है, हम्म, और उसको हमें इरेज करना है या तो उससे ऊपर उठना है।
हम्म। जी। हम्म।
कई बार मुश्किल होता है बोलना कि इरेज करना है, लेकिन कम से कम उससे हमें ऊपर उठना है ना।
हम्म।
उसकी जो इफेक्ट हुई है उस इफेक्ट को हमें नलीफाई करना है ना।
राइट।
अभी अभी आज सवेरे की बात है कि एक बहन मेरे पास आई, उसने कहा कि डॉक्टर मैं दवा लेती तो ठीक हो जाती हूँ, लेकिन दवा बंद करती हूँ तो फिर से मेरे सिम्टम शुरू हो जाते।
हम्म। राइट।
तो मुझे लगा कि ये बात सचमुच समझानी चाहिए। मैंने उसको भी समझाया कि देखिए कि दवा क्या कर रही है कि कुछ केमिकल्स को रिलीज कर रही है, कि ब्रेन बहुत सारे सर्किट्स क्रिएट करता है, जो दो न्यूरॉन्स के बीच में केमिकल्स रिलीज होते हैं ना, तो दवा उस केमिकल्स को रिलीज कर रही है,
हम्म। हम्म। राइट। हम्म। हम्म।
और जब वो रिलीज होते हैं तो आपको अच्छा लगता है। अब जब वो दवा बंद हो जाती है तो केमिकल रिलीज होना बंद हो जाता है, तो वापस आप जहां थे वहां।
ट्रू। हम्म।
अब आपको अगर दवा को बंद करना है तो क्या करना पड़ेगा कि कुछ नेचुरल टेक्निक को सीखना है कि जिससे वो केमिकल्स रिलीज हो। एक तो ये, या दूसरा इसको मैं और रीति से समझा सकता हूं कि नेचुरली वो केमिकल रिलीज हो ही रहे थे, वो बेसिकली रिलीज हो रहे थे, लेकिन जीवन में कुछ घटनाएं हुई ना, कुछ बातें आई आपके लाइफ में कि जिसके कारण जो आपके वो ब्रेन के सर्किट्स थे
हम्म। राइट। जी।
वो सर्किट्स आपके डिस्टर्ब हो गए। जो मैपिंग मैंने बोला था ना, कॉर्टिकल मैपिंग, वो थोड़ा डिस्टर्ब हो गया, और वो डिस्टर्ब हुआ, वो फीलिंग डिस्टर्ब हुई, तो उसके कारण आपके वो केमिकल डिस्टर्ब हो गए।
हम्म। हम्म।
अब फिर से वो मैपिंग को आप खत्म कर दो, फिर से उसको एक नेचुरल स्टेट में लेकर के आओ जो आपका ओरिजिनल था,
ओके। हम्म।
तो आपको दवाई की जरूरत नहीं है
वाओ।
ना। तो ये जो सारा हम साइकोथेरेपी टेक्निक है सब, जो सीबीटी आदि एज सच, उसको माइंड बॉडी मेडिसिन में क्यों इंट्रोड्यूस किया?
जी।
क्योंकि उसकी जरूरत है यहाँ पर।
जी।
तो ऐसे भी सीबीटी के अलावा एक बहुत ही अच्छी सी टेक्निक है जिसको बोला है DBT, Dialectic behaviour therapy.
okay. Okay.
हाँ, अभी कोई कहेगा ये डिफरेंट क्यों? तो कुछ कुछ बातों में डिफरेंसेस है,
जी।
ये सब बिहेवियर थेरापीज है ना, कि जिसमें हम अपने थॉट्स को, बिहेवियर को हमें चेंज करना है।
हम्म। राइट।
डायलेक्टिक बिहेवियर थेरेपी में ये सोचा गया कि भी दो अपोजिट चीजें भी कई बार ऐसे सिचुएशन आते हैं कि दो चीजें कॉन्ट्राडिक्टिंग है, लेकिन फिर भी व्यक्ति को एक्सेप्ट करनी है
राइट। हम्म।
ना, और अपने आप को फिर उस अनुसार चेंज करना है।
राइट।
जैसे ना कई बार हमारे सामने आता है, फॉर एग्जाम्पल कि भी एक सास और बहू के प्रॉब्लम है ही है,
हम्म।
से फॉर एग्जाम्पल बहू बीमार हो गई है ना, उसको डिप्रेशन हो गया, कुछ तो हुआ, शारीरिक प्रॉब्लम्स भी हो गए।
हम्म। हम्म। राइट।
और हमको ये समझ में आया कि चाहे सास का हो या ना हो, डिफरेंट इश्यू है, लेकिन उसको वहां लग रहा है कि सास मेरे पे प्रेशर दे रही है, मुझे फ्रीडम नहीं दे रही है, बार बार में मुझे टोक रही है, है ना, ऐसे कोई भी बात।
हम्म। हम्म।
हम्म, अभी सास को ये बात समझानी है तो वो तो बोले कि मैं नहीं करती हूँ, है ना।
राइट। ट्रू।
तो अब वहां एक डिलेमा होता है, कहो तो उनसे जब हम बात करते तो उनकी बात सुन के बोलते कि यू आर राइट, तुम गलत नहीं हो,
हम्म।
परंतु अगर ऐसा करेंगे और अगर वो ठीक होगी, उसकी बीमारी ठीक होगी, फॉर एग्जाम्पल कि बहू को बहुत ही माइग्रेन का दर्द है,
हम्म।
तो कई बार हम लोग ऐसा शुरू करते हैं कि भी आप भी समझते हैं कि उसका माइग्रेन का दर्द ठीक हो जाए तो अच्छा, तो हाँ हाँ बिल्कुल अच्छा दर्द ठीक हो जाए तो ना, मैं भी चाहती हूँ, है ना।
बिल्कुल।
फिर भी उससे उसका दर्द ठीक हो गया तो आपको क्या क्या फायदे होंगे, तो बोलेंगे हाँ फिर ज्यादा काम करेगी और सब बहुत कुछ अच्छा हो जाएगा।
हम्म।
हम्म, तब फिर एक छोटी सी रिक्वेस्ट होती है कि भी इतना साफ करो, तो कई बार वो एक्सेप्ट कर लेते हैं
ओके। ओके।
कि आप अपनी जगह पर राइट हो। किसी को ही बोलेंगे तुम रॉन्ग हो तो बहुत मुश्किल होता है
हम्म।
कि तुम जो ये फॉर एग्जाम्पल कि आजकल ये नेचुरल है कि बूढ़े हैं जल्दी उठते हैं, है ना, कि जो यंगस्टर्स है वो लेट उठेंगे और उनका एक्सपेक्टेशन है कि ये लोग भी जल्दी उठे, तो उनको ये बोलना पड़ता है कि भी आपका एक्सपेक्टेशन ठीक है कि भाई वो जल्दी उठे, है ना, परंतु आप क्यों चाहते हैं क्योंकि वो काम हो, तो फिर ठीक है ना, भले लेट उठे लेकिन वो काम कर दे तो चलेगा ना, तो फिर ओके बोलेंगे।
राइट। ट्रू। हम्म।
तो इसलिए ये बात आप बिल्कुल बंद कर दो बोलना कि वो हम मोटिवेट करेंगे कि वो सारी चीजें हो जाएगी।
<laughs> नहीं, सबसे बड़ी प्रॉब्लम तब होती है जब पेरेंट्स ये सोचते हैं कि अम, जब अगर ये लेट उठेंगे तो उनके लिए अच्छा नहीं है, मतलब उन बच्चों के लिए ही अच्छा नहीं है, तो वो उनको ठीक करने के चक्कर में that's where the complication lies, because वो तो चाहते हैं कि उनका प्रोग्रेस हो, वो उनकी हेल्थ बेटर हो, लेकिन अ, दोनों तरफ में आई थिंक दोनों सही है अपने अपने जगहों पर।
हम्म, हम्म, हम्म।
लेकिन आपका क्या कहना है ऐसे में?
अभी ऐसा भी कि भी उन्होंने अपना एक साइकिल बनाया है ना, फॉर एग्जाम्पल उनका सोना भी लेट हो रहा है तो फिर उठना भी लेट हो रहा है,
जी। हम्म। राइट।
परंतु अगर उठ के वो सब एक्टिविटीज को पूरा कर रहे हैं तो फिर अगर वो बड़े डिस्टर्ब ना करे उनको तो बहुत अच्छा है।
जी।
बल स्लोली अगर कोई रीति से कन्विंस किया जाए उसके जो एक्चुअल, हाँ हाँ नहीं, उसके बेनिफिट्स बता करके उनको ये कन्विंस किया जाए कि सवेरे अगर आपने एक बार उठे तो फिर रात को नींद भी जल्दी आएगी आपको, आपका कार्य भी हो जाएगा, आपको सिर्फ अपने टाइम टेबल को थोड़ा एडजस्ट करना है।
राइट। क्योंकि सही बात तो यही है कि सुबह उठना चाहिए। बिल्कुल। जी। बिल्कुल। हम्म। ट्रू।
और बहुत ही इंपॉर्टेंट कि मॉर्निंग में जो सन का एक्सपोजर है उसके बहुत सारे फायदे हैं, सिर्फ विटामिन डी थ्री नहीं, और भी ढेर सारे फायदे।
हम्म। हम्म। जी।
मुझे कई बार इस यह प्रश्न पूछा जाता है कि भाई अच्छी नींद आए उसके लिए क्या करें, तो मैं ऐसा बोलता हूं कि शुरुआत सवेरे करनी पड़ेगी कि मॉर्निंग में थोड़ा जल्दी उठ के आपको सन का एक्सपोजर लेना पड़ेगा।
हम्म। राइट।
तो उसकी जो इफेक्ट है ना, जो चेंजेस आते हैं बॉडी में, केमिकल चेंजेस आते हैं, वो केमिकल चेंजेस आपको रात को जल्दी अच्छी गहरी नींद लाएंगे।
राइट। ओके।
तो दैट इज ट्रू. लेकिन न हो तो मतलब ये मेरा ये जो डायलेक्टिक बिहेवियर थेरेपी इस प्रकार से है कि दो चीजें अपोजिट है, लेकिन कुछ रीति से उनको समझाया जाए तो वो व्यक्ति उसको एक्सेप्ट कर लेगा, है ना, कि भी दोनों राइट है इससे, कि तुम अपना इस प्रकार से राइट और ये करो तो इसमें यहाँ यहाँ इतने सारे बेनिफिट्स है, मतलब उनको हर्ट ना हो।
ट्रू. डॉक्टर साहब यहाँ पर बिल्कुल।
ये तो ना सामने वाले व्यक्ति को अगर कुछ बताया जाए तो उसको उस जगह पर हर्ट होता है।
ट्रू। डॉक्टर साहब जैसे अ, मैं रॉन्ग थिंकिंग की अगर बात करूं, मैंने एक चीज़ बहुत नोटिस की है कि जहाँ पर फ्लेक्सिबिलिटी है ना, वहाँ पर रॉन्ग थिंकिंग बहुत कम होती है।
हम्म।
जैसे आप इस सिचुएशन की बात कर रहे हैं कि youngsters they want to sleep till late, और जो हमारे पेरेंट्स हैं वो जल्दी उठना चाहते हैं, जल्दी ज़िंदगी को डिसिप्लिन वे में जीना चाहते हैं। मैं समझ सकती हूँ कि दोनों एक अपनी अपनी जगह पर सही है।
बड़े भी अगर थोड़ा फ्लेक्सिबल हो जाए, यंगस्टर्स भी यहाँ पर ये फ्लेक्सिबल हो जाए।
जी।
और बहुत ही इंपॉर्टेंट तो ये कि भी कुछ बोल के ना किसी को डिस्टर्ब नहीं करना है।
ओके।
आज इमोशंस मैं आपको बताऊंगा, पूरी टेक्निक है एक, ये, ये जो सारा फाउंडेशन है ना वो इमोशंस पर ही है कि समस्या इमोशन से ही होती है, और कुछ बोल के हमें ना कई बार इमोशंस क्रिएट कर देते किसी को।
हम्म। हम्म। जी।
हम्म।
वो गलत है, सही बात।
हाँ, और that can be no really horrible.
या क्योंकि वर्ड्स ऐसे कई बार कहते हैं कि वर्ड्स एक शब्द एक ऐसी चीज़ है जो आप वापस नहीं ले सकते। एक बार आपने बोल दिया किसी व्यक्ति को तो उस व्यक्ति तक वो बात पहुंच गई और उनके दिल तक लग गई।
हाँ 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 हाँ
अब वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप उन्हें किस तरह से दिल तक पहुंचा रहे हैं, आप उनको खुश करके कर रहे हैं या उनको दुखी करके।
हाँ। नहीं, और कई बार तो मतलब वो एब्सोल्युटली रॉन्ग होता है ना। अभी दो दिन पहले मैं कोई एक स्टोरी पढ़ रहा था उसमें ऐसा था कि भी वो बहन को वो बहुत समय के बाद प्रेग्नेंट हुई और फिर डॉक्टरों ने कहा कि इसको बिल्कुल आराम की ज़रूरत है, है ना, इसको हंड्रेड परसेंट आराम चाहिए, नहीं तो बहुत मुश्किल है कि भी ये नहीं उसकी प्रेगनेंसी स्मूथ जाएगी।
जी। जी। हम्म। जी।
और उसकी सास है, उसको बहुत सारी बीमारियां थी कि तो वो भी काम नहीं कर सकती है, तो अभी इसको आराम कैसे दे।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। राइट।
तो हस्बैंड ने सोचा कि भी उसके घर से किसको बुलाना पड़ेगा हमको, तो है ना कि सास से बात की, मतलब इसकी वाइफ की मदर से, हम्म, तो उसने कहा कि इसकी बहन को मैं भेज देती हूँ, वो आके रहेगी, सब आपको हेल्प भी करेगी, वो अपना खुद कुछ पढ़ाई करना है वो भी कर लेगी।
राइट। मदर से। हम्म। राइट।
वो आई, उसने सब किया, परफेक्ट किया उसने, थोड़ा भी इधर उधर नहीं। हाँ, ऐसा पूरा आता है कि शी वाज वेरी एक्टिव, हंसमुख, सबको हंसाती थी, सब कुछ परफेक्ट करती थी एकदम।
हम्म। या। हम्म।
हाँ। लेकिन एक बार है ना वो थोड़ा कहीं तो भी उसने सब काम तो कर लिया, फिर थोड़ा आराम कर कर के फोन पे वो कुछ देख रही होगी कुछ तो, तो उसकी सास ने बोला कि इसको क्यों बुलाया, काम करने के लिए तो बुलाया, वो किसको बोल रही थी।
हम्म। जी। अरे।
इसने सुना वो किसी को फोन पे सास बोल रही थी कि इसको हमने काम करने के लिए तो बुलाया है, फालतू का खाना खा रही है।
हम्म। हम्म।
तो उसको इतना हर्ट हुआ, बात मत पूछो।
जी बिल्कुल।
नहीं, और ये नेचुरल है कि उसको हर्ट होगा कि भी आपने नौकरानी के लिए नहीं बुलाया उसको, है ना, कि उसको बहन की संभाल के और इसीलिए वो आई है और सब कुछ वो कर रही है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो नहीं, जब कोई भी ऐसा कुछ बोल दे तो हर्ट होना ही होना है, तब हमको प्रिकॉशंस लेने।
बिल्कुल।
तो डायलेक्टिक बिहेवियर थेरेपी में इस चीज को थोड़ा अंडरस्टैंडिंग से क्लियर किया जाए तो बहुत अच्छी मदद मिलती है।
जी।
और एक इसका फाउंडेशन है कि जो सीबीटी में इतना नहीं है, वह है कि इसमें कहते हैं कि भी अवेयरनेस को भी जोड़ा गया है, कि इसकी एक नहीं फाउंडेशन की टेक्निक है जिसको बोला है ग्राउंडिंग,
जी। ओके।
कि वो जो स्टार्ट करें ना हम, उससे पहले बोलते हैं कि उसका एक फाउंडेशन ठीक करना है। फाउंडेशन ठीक होगा तो आपको पता भी चलेगा कि अंदर में थॉट्स क्या चल रहे हैं, उसका मालूम पड़ेगा तो फिर आप उसको ठीक भी कर सकेंगे।
हम्म।
ये टेक्निक को बोला है ग्राउंडिंग। बड़ी सिंपल से अभी अभी कर सकते हैं ना, देखो आपसे ही करवाता हूँ, बड़ा सिंपल सा है।
जी। जी।
हाँ देखो अब आपको क्या करना है, देखो पांच चीजों को देखो यहाँ पर और उसको, हाँ, और उसको फील करो।
स्टूडियो में।
पांच चीजों को देखो और उसको आप फील करो, एनालाइज नहीं करना है, सिर्फ आप देखो फिर उसको सोचो कैसा, जैसे भी कलर को देखा भी कैसा फील हो रहा है, इसको देखा, फ्लावर को देखा कैसा फील हो रहा है, that's all.
ओके। हम्म।
Don't analyse, don't come to any conclusion.
ठीक है।
ओके, हाँ, दर्शकों लोग, आप लोग भी करो सभी, हाँ, कि भाई पांच चीजों को आपने देखा और फिर उसको फील भी किया, ठीक है।
जी।
अभी चार चीजों को टच करो और फील करो
ओके। हम्म।
जी, ठीक है। हाँ, अब आप तीन आवाज को सुनो। अभी दो चीजों को स्मेल करो,
डन।
ऐसा भी स्मेल कर सकते हैं, नो इफ यू, हाँ,
यस।
हाँ, अभी एक चीज को टेस्ट करो,
ओके।
ना, सलाइवा को टेस्ट कर, you can eat something whatever.
Done done. हाँ, वही मैंने भी सोचा। <laughs> मैंने भी सोचा जी।
हाँ हाँ हाँ। तो जब ये व्यक्ति करता है अच्छे से और उसमें एनालिसिस नहीं करता है, तो सबसे इम्पोर्टेंट है कि व्यक्ति अवेयरनेस में आ जाता है।
राइट। जी। हम्म।
वो अवेयरनेस में आने के बाद फिर बहुत कुछ पॉसिबल है
राइट।
कि उसके इमोशंस को ठीक करना, पास्ट में जाना, ऐसे उसकी मतलब डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक्स है कि जिसके द्वारा हम अपने थॉट प्रोसेस को, अपने इमोशंस को, अपने बिहेवियर को आदि को ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं।
जी। बिल्कुल। डॉक्टर साहब, जैसे एक सवाल मेरे मन में आया जो आजकल बहुत ज़्यादा हम देखने में आ रहा है कि हम चाहते तो कुछ और है कि भाई किसी को हम हर्ट ना करें या फिर किसी को हम तकलीफ़ ना दें या हम सबको खुश रखें, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि किसी का बिहेवियर हम पर ऐसा असर डालता है कि हम उन्हें रिटर्न में डबल हर्ट कर देते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो ऐसी सिचुएशन में क्या कोई भी ऐसा टेक्निक है जो हम वो एक्शन में आने से पहले ही उसे हम अंदर ही अंदर रिजॉल्व करके उसे चेंज कर सके?
इसमें हमारा बिहेवियर होता है
हमारे बिहेवियर को, रॉन्ग बिहेवियर को या रॉन्ग थॉट को हम अंदर ही अंदर
जो जो दू, दू, दूसरे को हर्ट कर देता है।
एग्जैक्टली, उसको हम पहले ही चेंज करें, ऐसा कोई टेक्निक है? बिकॉज आजकल लोगों को मैंने देखा है कि बड़े-बड़े केसेस होते हैं, बड़े-बड़े सिचुएशंस होते हैं या बड़े-बड़े क्वारल्स होते हैं इसी वजह से, क्योंकि आप अपने इमोशंस को या अपने रॉन्ग थॉट्स को कंट्रोल नहीं कर पाते। तो ऐसे में आपका कुछ अगर कोई टिप हो तो बहुत अच्छा होगा।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, नहीं, इसमें इम्पोर्टेंट तो मैं समझता हूँ कि लोग है ना सोचते हैं कि भाई ये जो मैं कर रहा हूँ वो ठीक है।
राइट।
सो मैं आपको एक उदाहरण बताता हूँ कि एक व्यक्ति बहुत गुस्से वाला है, हम्म,
हम्म।
तो उसको मैंने बोला ना, तो कहते कि मैं आपके जैसा नहीं हूं,
हम्म।
कोई मेरे को गाली देगा तो मैं उसका खून भी कर दूंगा। तो भी ये उसका लॉजिक बड़ा इरेशनल है।
राइट।
चलो ये बात ठीक है कि गाली देगा तो हर्ट होगा, वो डेफिनेट है, परंतु किसने गाली दी और उसका खून कर देना वो इंडीड आउट ऑफ प्रपोर्शन है।
हम्म। राइट।
जब मैं रॉन्ग थिंकिंग का हमने सोचा था ना कि वो टू मच उसको मैग्नीफाई कर रहा है,
हाँ। मैग्नीफाई, यस.
वो फिर उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हो सकते हैं।
हम्म।
कई बार फिर ऐसे लोग तो मैं रेडी हूं, भले मेरे को जेल हो,
राइट.
लेकिन तब अगर सचमुच कोई इंटरनली सोचे तो, तो कितना बड़ा है, उस समय मैं थोड़ा उसको कंट्रोल कर लेता।
या
चलो किसी ने गाली दी, उसको मैंने वो बोला कि इट इज़ नॉट एक्सेप्टेबल, वो ठीक है, उससे हमने किनारा कर लिया, वो भी ठीक है, उसको कुछ मीनिंग दिया, वो भी ठीक है, परंतु अभी उसका पीछे जाके हमने उसकी मारपीट शुरू कर दी, यहाँ तक कि आपको जेल हो जाए तो तो डेफिनेटली रेशनल है।
राइट. एब्सोल्युटली.
तो ये अगर व्यक्ति एक्सेप्ट करे ना कि भाई मेरी ये टेंडेंसी है, कहीं मेरे संस्कार है, जो कुछ भी कहो,
राइट.
तब फिर उसका कंट्रोल आ जाएगा।
जी डॉक्टर साहब, यहाँ पर एक सवाल है मेरे मन में कि माना कि उस मोमेंट पर मुझे रियलाइजेशन हो गया कि ये जो थॉट है मेरी ये रॉन्ग है या फिर ये इर्रेशनल है, सपोज मुझे रियलाइज़ हो गया, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि वो इर-, इर्रेशनैलिटी जो आपके दिमाग में आती है उसको लेकर के आप करते क्या है उसके साथ में? क्या आप उसे चेंज करते हैं, क्या आप उसे कॉन्टेम्पलेट करते हैं, या आप उसे और मैग्नीफाई डबल कर देते हैं?
हम्म, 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 हम्म,
क्योंकि हमको ऐसा लगता है हमारी तो कोई गलती नहीं थी, उन्होंने ऐसा किया इसी वजह से उनको हमने ऐसा रिएक्शन दिया है, तो इसमें मेरी क्या गलती है? तो हम अपने आप को बिल्कुल निर्दोष मानते हैं।
हम्म, नहीं ना,
वो थॉट का क्या करें?
नहीं कि भी उसने गाली दी, हम्म, अभी उसमें भी अभी सामने गाली दे के भी फायदा नहीं है, ऐसा देखो तो इट इज नॉट एक्सेप्टेबल वो बोल सकते है ना, मैं ऐसा करूंगा ये भी बोल सकते, या कुछ अप्रोच भी ला सकते सामने से, हम्म, परंतु अभी दो पत्थर टकराएंगे तो तो प्रॉब्लम ही होने वाला है अल्टीमेटली।
जी बिल्कुल। जी। हम्म। राइट. True, true,
उसको मतलब फाइनली ये सोचना कि भी ये पूरा अपना ह्यूमन बीइंग का इंटरेक्शन क्यों है, अपने फायदे के लिए ना, नहीं तो क्यों।
ट्रू.
तो हर एक में अपने को सोचना कि इसमें मेरा बेनिफिट क्या हो रहा है।
हम्म।
बेनिफिट ही सिर्फ नहीं, कि भाई मैं, हाँ व्हाट इज गुड, मैं लाइफ में प्रोग्रेस कर रहा हूँ, मेरी विस्डम बढ़ रही है, मैं किसको हेल्पफुल, बहुत कुछ ऐसा जो रियलिस्टिकली कहीं ना कहीं कुछ बेनिफिशियल है, जो मुझे लाइफ में प्रोग्रेस करेगा, मेरे इनर डेवलपमेंट में मुझे हेल्प करेगा, और वो नहीं है तो फिर तो उसको मुझे चेंज करना चाहिए।
मतलब what is good for me. राइट. राइट. ट्रू.
ये सिंपल सी एक्टिविटी है, सबको भी हेल्प करेगी, है ना।
जी।
हाँ, ये बड़ा सिंपल सा, आपको क्या करना है, ये फाइंड आउट करो कि आपके राइट पैर पे ज़्यादा वेट है या लेफ्ट पैर पे।
लेफ्ट।
हाँ, हाँ, अच्छा लेफ्ट पे ज़्यादा है ना, हाँ तो अभी आप राइट पे थोड़ा बढ़ा दो ताकि इक्वल हो जाए।
जी। जी।
हाँ हाँ, अभी क्या हुआ, राइट पे ज़्यादा है कि लेफ्ट पे?
अभी राइट राइट पे ज़्यादा है।
थोड़ा सा राइट पे आ गया ना, हाँ अभी लेफ्ट पे करो, <laughs> इक्वल करना है आपको।
हाँ जी। अच्छा, अब इक्वल करेंगे।
हाँ हाँ, बराबर या थोड़ा उन्नीस बीस है, थोड़ा सा भी तो होगा ही।
अब बराबर है। हाँ, इक्वल है सर।
देखो आप देखो, कभी भी इम्पॉसिबल कि हंड्रेड परसेंट हो, पॉइंट वन परसेंट तो फर्क रहेगा, पॉइंट वन फर्क है, है ना।
यस यस, पॉइंट में होता है। जी जी जी।
हाँ तो उसको भी फाइंड आउट करो, पता चला क्या फर्क है?
लेफ्ट पे एक पॉइंट ज़्यादा है।
हाँ okay okay okay, thank you. हाँ भले बैठिए, हाँ, बैठिए, थैंक यू, थैंक्स।
बैलेंस।
हाँ ओके ओके। ये भले सिंपल सा लगता है लेकिन इन्हें हमको करना चाहिए।
जी।
बैलेंस तो कभी नहीं होगा हंड्रेड परसेंट, पॉइंट जीरो वन परसेंट तो फर्क रहेगा, लेकिन अगर व्यक्ति करे ना बीच बीच में, जब भी टाइम मिले ना, कई बार हम लोग फ्री होते हैं दिन में, आप देखना ऐसे कई मौके आते कि जब आपके पास कोई काम नहीं है, तभी करो तो आपकी वहां अवेयरनेस पावरफुल होती है
बिल्कुल। जी। जी। हुँ। वॉव!
कि भाई अब मैंने तो, हम अवेयर नहीं थे, राइट पे लेफ्ट पे कहाँ पर है एक्स्ट्रा, है ना। तो वो अवेयरनेस हमारी बढ़ती है और फिर अभी इसका उपयोग हमें और चीजों में भी करना है कि भी मेरे माइंड में क्या चल रहा है उसके बारे में अवेयर होना है।
ओके, वो कैसे? हुँ।
अभी जैसे मेरे शोल्डर में क्या है, जैसे अभी मैं करूं तो मेरे शोल्डर में राइट में, हाँ देखो अभी मुझे ऐसा लगा लेफ्ट थोड़ा मेरा ऊपर है, राइट नीचे ऐसा लग रहा है, तो मुझे उसको ठीक करना है, है ना।
वॉव!
तो दिस इज वेरी सटल।
मुझे एक्चुअली फ़ील हो रहा है, मैं अगर अवेयरनेस रखूँ तो
हाँ तो मतलब कहीं पे भी एक्स्ट्रा प्रेशर है, कई बार नहीं बैक पे हम अननेसेसरी प्रेशर दे रहे हैं,
जी। राइट। हाँ, मुझे फ़ील हो रहा है।
कई बार आप देखना जॉज में हम प्रेशर दे रहे हैं ना, कई बार आंखों में।
राइट।
हमारे एक, एक भाई थे, वो तो ऐसा उनको बोल नहीं सकते थे, बहुत बड़े भाई थे, लेकिन बात बात में ऐसा ऐसा करेंगे वो,
जी। हुँ।
तो यहाँ, यहाँ पर वो प्रेशर दे रहे हैं अननेसेसरीली, है ना।
राइट।
तो अपना हम बीच बीच में अगर वहां अवेयरनेस ला देना तो और हम रिलैक्स होंगे, प्रेजेंट मोमेंट में भी आएंगे।
बिकॉज डॉक्टर साहब, आई बिलीव दैट या
ये जो टेक्निक मैंने कराई ना, वो प्रेजेंट मोमेंट में लाने के लिए भी बहुत अच्छी टेक्निक है।
ब्यूटीफुल। डॉक्टर साहब, ये बात भी आपने बहुत कमाल की कही कि किस तरह से ये टेक्निक्स के थ्रू हमने प्रेजेंट मोमेंट में आए। बिकॉज uh, सच बात तो ये है कि मोस्ट ऑफ द टाइम हम अपनी लाइफ का या तो पास्ट में बिताते हैं या तो फ्यूचर में बिताते हैं, लेकिन जब हम प्रेजेंट में रहते हैं और जब हम प्रेजेंट में रह करके, जैसे आपने अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए ये एक्टिविटी के बारे में बताया, मुझे ऐसा रियलाइज़ हो रहा है कि ये जो आपने एक्टिविटी बताई है इससे ना सिर्फ हम प्रेजेंट मोमेंट में आएंगे बल्कि कई सारी बीमारियों का जड़ रूप भी यही है कि हम या तो पास्ट में रहते हैं या तो फ्यूचर की चिंता में रहते हैं।
हम्म, रहते हैं।
एंड ब्रदर, आपने आज का जो ये कमाल का एपिसोड हमारे साथ शेयर किया उसके लिए thank you so much.
Thank you.
Om Shanti.
Om Shanti.
दोस्तों, आज के एपिसोड में हमने बहुत ही कमाल कमाल की चीज़ें जानी है। आई एम श्योर आपने नोट डाउन किया होगा क्योंकि इतने सारे टिप्स हमें मिले हैं, छोटे छोटे टिप्स हैं, लेकिन जब आप उसे उस मोमेंट पर यूज़ करेंगे जब आपको उसकी ज़रूरत है तो आप ज़रूर गिरीश भाई जी को थैंक यू बोलेंगे दिल से। आज के एपिसोड में हमने एक और एक कमाल की एक्टिविटी को भी जाना जिसके बारे में हमने सीखा कि किस तरह से आपके सिर्फ खड़े रहने के तरीके से या फिर सिर्फ आपकी अवेयरनेस से कि आप किस तरह से खड़े हैं, किस पैर पर आपका ज़्यादा प्रेशर है या फिर आपके किस शोल्डर पर ज़्यादा प्रेशर है, ये छोटे-छोटे टिप्स है जिसके थ्रू आप प्रेजेंट मोमेंट में रहना सीख जाएंगे। And all thanks to Girish भाई जी। Thank you so much for coming in our show. Om Shanti.
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Zindagi Bane Aasan, brahma kumaris Godlywood studio, Shantivan, Abu road. Call 8094913487.